पुलिस ने उसे फंदे से उतार कर अस्पताल पहुचाया जहां महिला का उप्चार जारी है सुमपार को विवेकरनन कॉलोनी में रहने वाले राम गोपाल नामा की वक्त ने पारिवारिक कारणों से अपने घर के एक कमरे में फंदा बना कर फासी पर जूल गया जिसे ततकाल उसकी पतनी अन्य लोगों की मदद से अस्पताल लेकर आई जहां राम गोपाल ने उप्चार के दोरां दम तोड़ दिया पती की मौत की खबर लगते ही उसकी पतनी गायत्री भी वापस घर पहुची और उसने भी अपने कमरे में फंदा लगा कर आत्महत्या का प्रयास करने लगी तबी आसपास के लोगों ने इस घटना को देखा और ततकाल पुलिस को सूचना दी सूचना मिलते ही पुलिस कोतवाली पुलिस के एसाई राजकुमार कुमरे एवं आरक्षक निर्मल रगवनसी ने आसपास के लोगों की मदद से घर का दरवाजा तोड़कर उसे फांसी से उतारा और ततकाल अस्पताल लेकर गए जहां उसकी हालत अभी ठीक बताई जा रही है इलाज चल रहा है जानकारी के अनुसार जिस सक्सराम गोपाल ने फांसी लगा कर आत्महत्या के वह मूलता साजा पुरजिले का रहने वाला है तथा उसकी पिछले साल ही साधी हुई थी वह अपनी पत्नी के साथ कॉलोनी में किराय के माकान में रह रहा था युवाट एक मेडिकल सौप में काम करता था हाँ सुबए लयेक अनुम कालाउनी में एक द्वक्ते में फांसी लगा जाती द्रौसकी लगाने के करण के पहले उसने राड पख्ड़ी जिसके तरौसक के भंद करके अंदर जाएके फांसी के फंदे में जूल गी तो पुलिस को कत्काल सुष्टना मिली और पुलिस मौके पर पहुँची पुलिस के दौरा दर्वाज दोड़ा गया और उसको फांसी के फंदे से जो है नीचे उतारे और उसके प्रश्चा जिलास्पताल मुस्ट को भठी तो कि इसकाल से जो है नहीं नहीं कर दो है राजवाटिका विवाघर सरसुवधायोक्त प्राकर्दिक सुन्दर्दा से ओठ प्रोथ राजवाटिका विवाघर में इंगेजमेंट, तिलक, शादी, रिशेप्शन, वेडिंग शूट, जन्दिन पार्टी, जन्मासा सहित, आन्यकारिक्रमों के लिए विवाघर उपलप्त अपने मांगलिक कारेक्रमों को यादगार बनाएं शहर के मध्य वाटानुकूलित राजवाटिका मेरिज कार्डिन के साथ, हमारा पता है राजवाटिका मेरिज कार्डिन, नैशनल हाइवे, जूला मोर, भुंदहा, रीवा, अधित चानकारी के लिए संपत करें, 98270-04251 सिर्एंस